Maharashtra विधानसभा चुनाव के लिए अब नामांकन की तारीख समाप्त होने में ज्यादा वक्त नहीं बचा है। उनतीस अक्टूबर तक ही नामांकन हो सकेगा। लेकिन अभी तक bjp के नेतृत्व वाली महायुति में सीटों को लेकर झगड़ा खत्म होता नहीं दिख रहा है। वैसे समझौता तो एमवीए में भी नहीं हो पाया है, लेकिन सिर्फ 30 सीटों पर ही समस्या है और इनमें से करीब आधा दर्जन सीटें दूसरे सहयोगियों को दी जानी है। यानी देखा जाए तो एमवीए में 24 सीटों पर ही समस्या है। वहीं दूसरी तरफ महायुति में तिहत्तर सीटों पर यानी तीन गुना सीटों पर टकराव बना हुआ है। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि क्या महायुति चुनाव से पहले ही बिखर जाएगी? अगर चुनाव से पहले ऐसे ही झगड़ा चलता रहा तो महायुति की हार भी तय मानी जा रही है, क्योंकि पार्टी के नेता अभी चुनाव प्रचार ही शुरू नहीं कर पा रहे हैं। और महायुति में बढ़ते इस टकराव को लेकर ही आज इस खास रिपोर्ट में हम करेंगे बात। नमस्कार, मैं आराधना। तो शुरू करते हैं हमारी ये खास रिपोर्ट। तो Maharashtra में विधानसभा की कुल 288 सीटें हैं। इसमें bjp ने अभी तक 121 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान किया है। वहीं Shiv Sena शिंदे गुट ने 45 सीटों पर कैंडिडेट घोषित कर दिए हैं। एनसीपी अजित गुट ने भी उनचास प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है। कुल मिलाकर देखें तो अभी तक सिर्फ 215 कैंडिडेट के नाम का ऐलान हुआ है, लेकिन अभी भी तीनों पार्टियों को तिहत्तर सीटों पर कैंडिडेट्स का ऐलान करना बाकी है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि bjp ने जो 121 उम्मीदवार घोषित किए हैं, उसमें भी पांच सीटें ऐसी हैं जिन पर Shiv Sena शिंदे गुट का भी अपना दावा किया जा रहा है। ऐसे में साफ दिख रहा है कि टकराव उन सीटों पर भी है जहां उम्मीदवार घोषित हो चुके हैं, सिर्फ उन्हीं सीटों पर नहीं जिन पर उम्मीदवार उतारने हैं। चुनाव आयोग के घोषित शेड्यूल के मुताबिक Maharashtra में नामांकन करने की आखिरी तारीख उनतीस अक्टूबर है, यानी नामांकन करने के लिए भी ज्यादा वक्त नहीं बचा है। अब तक घोषित सीटों को देखें तो bjp की अगुवाई वाले महायुति गठबंधन में जबरदस्त पेंच फंसा हुआ है। महायुति में झगड़ा दिखाई दे रहा है, जबकि एमवीए ने सीट बंटवारे में बाजी मार ली थी। हाँ, कुछ सीटों पर टकराव एमवीए में भी है, लेकिन इस बीच महायुति में सीटों के टकराव को लेकर Maharashtra bjp अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले का भी बयान सामने आया है, जिसमें वो खुद कबूल कर रहे हैं कि अभी भी सीट बंटवारे पर विवाद है। खासतौर पर आठ हॉट सीट विवाद का कारण बन गई है, जिन्हें लेकर सबसे ज्यादा दबाव Eknath Shinde की तरफ से बनाया गया है। जिन हॉट सीट को लेकर विवाद की स्थिति बनी हुई है, उनमें सबसे पहले बीड की सीट आती है। खबरों की माने तो बीड विधानसभा सीट पर शिंदे गुट और Ajit Pawar गुट के बीच तीखी तकरार छिड़ी हुई है। शिंदे गुट के नेता अनिल जगताप ने इस सीट पर अपना दावा ठोक दिया है, तो Ajit Pawar गुट के नेता योगेश क्षीरसागर भी यहां से टिकट चाहते हैं। दरअसल bjp के साथ गठबंधन में बीड सीट से Shiv Sena का उम्मीदवार चुनाव लड़ता था, तो कांग्रेस एनसीपी गठबंधन में ये सीट एनसीपी के पास रहती थी और इसीलिए इस सीट पर विवाद की स्थिति बनी हुई है। ऐसा ही विवाद कन्नड़ और मेलघाट विधानसभा सीट को भी लेकर है। कन्नड़ विधानसभा सीट को लेकर भी Ajit Pawar गुट और शिंदे गुट के बीच बातचीत चल रही है। शिंदे गुट की नेता संजना जगताप यहां से चुनाव लड़ने की मांग कर रही हैं, तो Ajit Pawar गुट के नितिन पटेल ने भी इसी सीट से ताल ठोकने की तैयारी कर ली है।
मेलघाट सीट पर Ajit Pawar और शिंदे गुट के बीच पेंच फंस गया है। शिंदे गुट के राजकुमार पटेल ने मेलघाट से टिकट की मांग की है। वहीं Ajit Pawar गुट के राम काले भी इसी सीट से चुनाव लड़ना चाहते हैं। तो देखा जाए तो अधिकतर सीटों पर शिंदे गुट और Ajit Pawar गुट के बीच ही तकरार की स्थिति बनी हुई है। यानी bjp के लिए Ajit Pawar गुट और शिंदे गुट दोनों ही बड़ी मुश्किल का कारण बन गए हैं। अब बात करें राज्य की मानखुर्द और सिंदखेड सीट पर, तो यहाँ भी Ajit Pawar की एनसीपी और Eknath Shinde की Shiv Sena के बीच विवाद सुलझ नहीं पा रहे। सिंदखेड में शिंदे गुट और Ajit Pawar गुट के बीच सहमति नहीं बन पा रही है। वहीं मानखुर्द सीट के लिए नवाब मलिक का नाम सामने आ रहा था, लेकिन bjp ने इस पर आपत्ति दर्ज कराई। एक तरफ नवाब मलिक Ajit Pawar से मिले और सीधे धमकी दे दी है कि वो चुनाव जरूर लड़ेंगे। अगर Ajit Pawar ने टिकट दिया तो ठीक है, नहीं तो निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। यानी उन्होंने साफ कर दिया है कि वो चुनाव जरूर लड़ेंगे। तो दूसरी तरफ bjp का कहना है कि जिस व्यक्ति के दाऊद से संबंध है हम उसका समर्थन नहीं करेंगे। दरअसल ईडी ने नवाब मलिक पर कार्रवाई करते हुए उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। मलिक लंबे समय तक जेल में रहे, लेकिन जब Ajit Pawar ने शरद पवार के खिलाफ बगावत की तो नवाब मलिक अजित गुट के साथ चले गए। Ajit Pawar ने अणुशक्ति नगर सीट से नवाब मलिक की बेटी सना मलिक को तो टिकट भी दे दिया है, लेकिन नवाब मलिक भी चुनाव लड़ने पर अड़ गए हैं। ऐसे में काफी विवाद बढ़ गया है, क्योंकि bjp साफ कह चुकी है कि अगर नवाब मलिक को एनसीपी ने टिकट दिया तो bjp एनसीपी का समर्थन नहीं करेगी। यानी एक तरह से bjp ने साफ कर दिया है कि गठबंधन पर भी बात आ सकती है, ये गठबंधन टूट सकता है। वहीं इस बीच अजित गुट और bjp के बीच आष्टी विधानसभा सीट को लेकर भी टकराव बना हुआ है। अजित गुट के बाला साहेब अजबे ने इस सीट से अपनी दावेदारी ठोकी है। वहीं bjp नेता सुरेश धस भी इसी सीट से टिकट लेने पर अड़ गए हैं। तो वहीं बदलापुर और अंधेरी ईस्ट सीट पर भी bjp और शिंदे गुट के बीच समझौता नहीं हो पा रहा है। पिछले महीने गलत वजहों से चर्चा में रही बदलापुर सीट को लेकर शिंदे गुट और bjp में भी पेंच फंसा हुआ है। bjp नेता बलिराम शिरस्कर यहां से टिकट चाहते हैं, तो शिंदे गुट के नेता विट्ठल खरत पाटिल ने भी इसी सीट से टिकट की मांग की है। मुंबई की हॉट सीट मानी जाने वाली अंधेरी ईस्ट पर भी महायुति ने उम्मीदवार नहीं उतारा है। इस सीट पर शिंदे गुट और bjp ने दावा ठोका है। bjp इस सीट से मुरंजी पटेल को टिकट देने की बात कर रही है, लेकिन इस सीट पर अभी तक फैसला नहीं हो सका, क्योंकि Eknath Shinde का दावा है कि 2019 में यहां से Shiv Sena का उम्मीदवार चुनाव जीता था, इसलिए इस पर Shiv Sena का ही दावा बनता है। ऐसे में bjp के लिए बहुत ही असमंजस की स्थिति है। साफ है, ये वो सीटें हैं जिन्हें लेकर चार दिन पहले देवेंद्र फडणवीस भी मीडिया के सामने आकर कह चुके थे। वैसे फडणवीस ने सीटों की संख्या तो 10 बताई थी, लेकिन उनमें से दो सीटों पर बाद में bjp ने अपने उम्मीदवार भी उतार दिए। इसके अलावा भी दूसरी कई ऐसी सीटें हैं जहां विवाद की स्थिति बनी हुई है। bjp की तरफ से अजित गुट और शिंदे गुट को कुछ सीटें देने की तैयारी तो की गई, लेकिन इस शर्त के साथ कि वहां उम्मीदवार bjp का ही होगा।
यानी bjp का नेता दल बदल करेगा, वो एनसीपी अजित गुट या Shiv Sena के शिंदे गुट में शामिल होगा। अगर उसे उम्मीदवार बनाया जाता है तो bjp वो सीट छोड़ने के लिए तैयार भी है। मतलब bjp ने चिट भी अपनी और पट भी अपनी वाली बात कही है और इसके बाद से ही महायुति के अंदर दल बदल का खेल शुरू हो गया है। पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के बेटे नीलेश राणे इसी हफ्ते शिंदे गुट की Shiv Sena में शामिल हो गए। उन्हें कुंडल सावंतवाड़ी सीट से टिकट मिला है, जो गठबंधन में Shiv Sena के खाते में आई है। उनका मुकाबला उद्धव ठाकरे की अगुवाई वाली Shiv Sena यूबीटी के मौजूदा विधायक वैभव नाइक से होगा। और इसी तरह चुनावों से ठीक पहले चार अन्य भाजपा नेता एनसीपी अजित गुट में शामिल हो गए। 25 अक्टूबर को पूर्व भाजपा सांसद संजय काका पाटिल और सांगली के जिलाध्यक्ष निशिकांत भोसले पाटिल Ajit Pawar की मौजूदगी में एनसीपी में शामिल हो गए। इसके तुरंत बाद दोनों नेताओं को टिकट भी मिल गया। एनसीपी की तरफ से संजय काका को तासगांव, जबकि निशिकांत को इस्लामपुर विधानसभा सीट से उम्मीदवार बनाया गया है। संजय काका शरद पवार की एनसीपी के रोहित पाटिल के खिलाफ मैदान में होंगे, तो निशिकांत का मुकाबला भी एनसीपी शरद गुट के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल से होगा। 25 अक्टूबर को ही नांदेड़ के भाजपा नेता प्रताप राव पाटिल चिखलीकर भी एनसीपी अजित गुट में शामिल हो गए और उन्हें लोहा विधानसभा सीट से टिकट भी मिल गया। 23 अक्टूबर को राज्य के पूर्व मंत्री और भाजपा नेता राज बडोले ने भी एनसीपी अजित गुट का दामन थाम लिया। वे अर्जुनी मोरगांव विधानसभा सीट से पार्टी उम्मीदवार बनाए गए हैं और यहां से वो दो बार विधायक रह चुके हैं, लेकिन पिछला चुनाव हार गए थे। वैसे तो ये दल बदल गठबंधन के अंदर ही हो रहा है, लेकिन इसके चलते भी गठबंधन के अंदर तीखी तकरार दिख रही है। खासतौर पर जिस दल को सीट तो मिल गई, लेकिन उम्मीदवार तय करने की स्वतंत्रता नहीं है। दरअसल bjp को अपने सहयोगियों पर ही भरोसा नहीं है कि चुनाव जीतने के बाद कहीं वो उसके साथ ही खेल ना कर दे, और इसलिए वो इस तरह की रणनीति बना रही है। तो आज इस स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही। अब मुझे दीजिए इजाजत, आप बने रहिए db live के साथ। नमस्कार।